Given that 15% of X income is equals to 20% of Y income 30% of Z income, the sum of their income is 9,000 If Y spent 2,200 from his income, then Y saving is Okay, तो देखे जो जो question में given है 15% of X income यहनि कि 15% of X income देखे इसको कर देखे, 15X equals to 20% Y equals to 30% Z तो यहां से देखे परसंटेज को रिमूब कर देखे अभी परसंटेज है लेकिन एजूम करते परसंटेज नहीं तो देखे 5 से कैंसल करके इसको रिशोर छोटा बनाएंगे 3 is a 3X equals to 4Y equals to 5,6,30,Z तो देखे यह तो इसका रिशो नहीं है, इसको रिशो फिर्म करने के लिए सबसे पहले इसका LC हम लेना होगा 3,4,6 का LC हम लेंगे देखे कितना जाएगा,2L बाजाएगा 2L बाजाएगा 3 कितना नमर में जाएगा,4 times 4 यह X अब यह बना ratio,OK 4 कितना नमर में जाएगा,3,Y 6 कितना नमर में जाएगा,2L,2 times 2,Z इसको काट दीजे, तो अब यह जो बना, यह मेरा इसका ratio बना,OK X का ratio 4,Y का ratio 3,Z का ratio 2,OK यह बना जो कि, यह इलो का sum equals है कि इसका 9,000 की बड़ाबर यानि कि 4,4,3,9, कितना हुआ,9X एक वेरियन मान लेते है,X को,OK 9 equals to क्या है मेरा 9,000 1,2,3 तो यहाँ से मेरा X का value मिल जाएगा,1000 cancel हुआ,9,000 है,9,000 है,OK तो X का यह आगया, यहनि कि, जो X का है है, इसी में put करेंगे, Y में भी यह,Z में भी यह,OK तो पूचा कि, किसका income के बारे में बात हो रहा है, Y का income के बारे में बात हो रहा है,OK सबसे पहले तो Y का total income निकाल लेते है,3,Y है यानि कि 3 into y का मेरा y x इसका भी value मैंने 1000 निकला एक दो तीन यानि कि 3000 इसका total है total है y का कितना 3000 उसमें से क्या किया y ने 2200 खर्च किया 2200 कई पर खर्च किया मतलब तो उसका savings में क्या फार्क पड़ा कितना बाचा उसके बास 800 रुपए तो option C मेरा इंजर होगा thank you